सो नमस्कार, कैसे हैं आप सब? जितने भी CUCET के एस्पायरिंग स्टूडेंट्स हैं, आप सभी को पता होगा कि इस चैनल पर फ्री कंटेंट अभी हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं सभी CUCET के एस्पायरिंग स्टूडेंट्स को। और आज का जो हमारा लेक्चर होने वाला है वो है क्वांट्स का बेसिक अलजेब्रा। जो भी आपका एज्यूम्ड सिलेबस है उसके बेसिस पर हम लोग सेक्शन ए आपका कवर करवाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। तो जितने भी CUCET के एस्पायरिंग स्टूडेंट है, इस चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। सारी की सारी लेटेस्ट अपडेट आपको इस चैनल पर मिलती है, सारी की सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है और फ्री ऑफ कॉस्ट आपको जो स्टडी मटीरियल है वो भी हम लोग प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे हैं। तो चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और अभी आपको पढ़ाने वाले हैं सौरभ त्रिपाठी सर, तो अपने कॉपी और पेन भी ले सकते हैं ताकि आप अपने नोट्स बना सको। तो अभी सौरभ त्रिपाठी सर आपको पढ़ाने वाले हैं बेसिक algebra।
हेलो स्टूडेंट्स, आज के सेशन में हम देखेंगे बेसिक क्वांट का topic algebraic identities. So algebraic identities के भी हम जो बेसिक क्वेश्चंस आते हैं, जो बेसिक फॉर्म्स होते हैं, वो यहाँ पे देखेंगे। और हमने स्कूल में पढ़ा हुआ है कि जो बेसिक आपके आइडेंटिटीज होते हैं like a plus b whole square क्या होता है, a square minus b square क्या होता है, and so on, right. So ये सारे आइडेंटिटीज हम देखेंगे और इसके बाद इसके जो क्वेश्चंस आते हैं वो क्वेश्चंस देखेंगे। अब जो वो क्वेश्चंस आते हैं ना आपके एंट्रेंस एग्जाम्स में, वो उतने ईजी नहीं होते जितने आपके स्कूल के क्वेश्चंस हुआ करते थे, है ना। स्कूल में तो भाई हमको डायरेक्टली क्वेश्चंस आ जाते थे, बट यहाँ पे जो क्वेश्चंस आते हैं वो थोड़े से ट्रिकी क्वेश्चंस होते हैं। तो उसके लिए क्या करते हैं, आप काफ़ी ज़्यादा अगर बुक्स रेफर करोगे, काफ़ी सारे टीचर्स से आप बात करोगे, सो वहाँ पे आप सजेस्ट करेंगे, आपको सजेस्ट किया जाएगा कि आप काफ़ी सारे फॉर्मूले याद करो, है ना। आइडेंटिटीज़ के नाम पे आपको दे पकड़ा दीजिएगा भाई एटलीस्ट फिफ्टी फॉर्मूले, और फिफ्टी फॉर्मूले आपको याद करने होंगे। सो वो भी आप कर सकते हो। जो फॉर्मूले होते हैं वो बहुत डिफिकल्ट नहीं होते हैं, है ना, वो एक से एक लिंक्ड होते हैं। तो फिफ्टी फॉर्मूला मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको नहीं करने चाहिए, बिल्कुल अगर आप याद कर पा रहे हो so that is very good for you. But कई बार क्या होता है कि भाई फिफ्टी एक बहुत बड़ा नंबर हो जाता है और फिफ्टी फॉर्मूला आपको किसी एग्जाम में याद करना बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि भाई क्वांट में आपके सिर्फ आइडेंटिटीज़ के अलावा और बहुत ज़्यादा टॉपिक्स भी होते हैं। तो जब आप सबको क्यूमुलेट करोगे तो आपके भाई बहुत ज़्यादा फॉर्मूले हो जाएंगे। तो हमको ट्राई वहाँ करना चाहिए कि भाई कम से कम फॉर्मूले याद करें और ज़्यादा से ज़्यादा हम मार्क्स स्कोर कर पाएँ, ठीक है। तो मैं अभी इस सेशन में बताऊंगा कि कैसे आप कम से कम जो आपके टेन टू ट्वेल्व फॉर्मूले हैं उनको स्किप कर सकते हो, राइट। आपके आप कहीं पे भी आप जस्ट गूगल पे सर्च करोगे अलजेब्रिक आइडेंटिटीज के फॉर्मूले फॉर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, आपको मिल जाएंगे ढेर सारे फॉर्मूले, बट उसमें से करीब टेन से ट्वेल्व फॉर्मूले आपको याद नहीं करने। उसमें उसके इस सेशन में मैं आपको ट्रिक बता दूंगा कि कैसे बिना फॉर्मूला याद किए भी आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, है ना। बिना इस फॉर्मूले को याद किए भी आपका जो क्वेश्चन है वो आप इजीली सॉल्व कर पाओगे और लेस टाइम में, ठीक है। सॉल्व तो हो ही जाएगा और आपका वो टाइम भी बिल्कुल नहीं लेगा। बस आपको उस कॉन्सेप्ट समझना है, तो उस चीज़ पे हम इस सेशन में ध्यान देंगे, ठीक है। सबसे पहले कॉन्सेप्ट क्या होता है आपके अलजेब्रिक आइडेंटिटीज में, है ना। तो बहुत ज़्यादा कुछ कॉन्सेप्ट नहीं है, हम बहुत लिमिटेड कॉन्सेप्ट के साथ हम ट्राई करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व कर पाएँ, राइट। सो कॉन्सेप्ट के नाम पे हम बस हमारे पास है भाई a square Sorry a plus b whole square का फॉर्मूला क्या है? A square plus two a b plus b square. बहुत बेसिक फॉर्मूला है और I guess हम सबको ये पता है, है ना, इसमें कोई डिफिकल्टी किसी को नहीं होनी चाहिए। A minus b whole square क्या होता है, यहाँ पे प्लस की जगह पे माइनस आ जाएगा, so minus two a b plus b square, ठीक है। आपका जो थर्ड फॉर्मूला आ जाता है वो आ जाता है भाई a plus b times a minus b. ये क्या होता है, ये हो जाता है आपका a square minus b square, ठीक है। Fourth formula a plus b का होल क्यूब, जैसे आपने भी यहाँ पे स्क्वायर का देखा था, यहाँ पे whole cube. So a plus b का क्यूब क्या होता है, it is a cube plus three a square b plus three a b square plus b cube, ठीक है। Similarly the fifth formula is a minus b whole cube is equal to a cube minus three a square b plus three a b square and minus b cube, ठीक है। Just these five formulas form the basis of your algebraic identities के क्वेश्चंस, ठीक है। तो बस इन बेसिक पांच फॉर्मूले से आप जो आपके सारे अलजेब्राइक आइडेंटिटीज के क्वेश्चंस है वो सॉल्व कर सकते हो। एंड इसको हम पांच भी नहीं कहेंगे, देखो these two are one and the same formula. यहाँ पे आप प्लस बी की जगह पे माइनस बी रखोगे आपका ये फॉर्मूला आ जाएगा। So this is one formula, ये कोई फॉर्मूला नहीं, ये तो हमने सिर्फ सिंपली एक्सपैंड किया। जब आप a plus b times a minus b करोगे तो क्या आएगा, देखो a plus b times a minus b क्या होता है, a square plus a b minus a b minus b square, right. आपका प्लस ए बी और माइनस ए बी कैंसिल हो गया, बच गया a square minus b square जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है, राइट। सो आप इसको चलो एक फॉर्मूला अगर कंसिडर कर लो, और ये भी आपका एक ही फॉर्मूला है जब आप इसको बी को माइनस बी लिख दोगे, है ना। ए माइनस बी क्यूब क्या होता है, ए प्लस माइनस बी का क्यूब होता है। अब यहाँ पे जहां जहां पे बी है वहां वहां पे आप माइनस बी रख दोगे, आपका जो फॉर्मूला है वो ये आ जाएगा, ठीक है। सो बहुत ही लिमिटेड फॉर्मूलों के साथ अभी हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो जो सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास आता है वो ये है, मोस्ट बेसिक क्वेश्चन है और काफी बार जहां पे बेसिक आपको क्वांट पूछा जाता है एग्जाम्स में वहां पे ये क्वेश्चन आ जाता है, ऐसा, ऐसा कोई भी क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। So if x plus one by x is equal to seven, find the value of x square plus one by x square is equal to what, ठीक है। तो आपको दिया हुआ है कि भाई x plus one by x seven है, तो x square plus one by x square की वैल्यू क्या होगी वो आपको फाइंड आउट करना है, ठीक है। सो यहाँ पे देखो हम सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे आपको x की पावर वन दिया है, पावर वन है ना, यहाँ पे क्या है भाई, यहाँ पे आपका पावर है वन, यहाँ पे आपका पावर है टू, तो वन पावर से टू पावर तक कैसे जाएंगे, simply squaring on both sides, ठीक है। सबसे पहले हम दोनों, दोनों साइड्स को स्क्वेयरिंग ऑन बोथ साइड्स कर देते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसको जब इसका स्क्वायर करोगे तो ये क्या है आपका, यहाँ पे बन जाएगा x plus one by x का होल स्क्वायर बन जाएगा, that is equal to seven का स्क्वायर बन जाएगा, राइट। सिंपली आपका एल एच एस भी आपने स्क्वायर कर दिया और आर एच एस को भी आपने स्क्वायर कर दिया यहाँ पे। अब देखो यहाँ पे क्या लगेगा, यहाँ पे आपका A plus B whole square का फॉर्मूला लगेगा, राइट। आपका A plus B whole square क्या है, A plus B whole square होता है A square plus two A B plus B square, right. So x आपका ए है, वन बाई एक्स आपका बी है, तो भाई ए स्क्वायर क्या है, एक्स स्क्वायर है, प्लस टू ए बी, तो two times x times one by x, है ना, एक्स ए है, वन बाई एक्स बी है, plus b square, so one by x square, ठीक है, that is equal to seven square कितना होता है, फोर्टी नाइन, राइट। अब देखो x times one by x, तो ये एक्स और एक्स कैंसिल हो गए आपके, बचा क्या है यहाँ पे आपके एल एच एस में बचा है x square plus two plus one by x square, that is equal to forty nine. अब देखो हमको क्या चाहिए, हमको x square plus one by x square चाहिए, तो हमको भाई इतना वाला पार्ट चाहिए, राइट, इतना पार्ट हमको चाहिए, तो इस टू को हम भेज देंगे राइट हैंड साइड में, तो हमारे पास क्या हो जाएगा, यहाँ पे हमारे पास बच जाएगा x square plus one by x square is equal to forty nine minus two, forty nine minus two that is forty seven, ठीक है। तो आपका आंसर आ गया x square plus one by x square is equal to forty seven, ठीक है, वेरी सिंपल। अब देखो यहाँ पे क्योंकि ये पहला क्वेश्चन था इसलिए मैंने इतना आपको एलाबोरेट करके, इतना एक्सप्लेन करके बताया है। आगे के क्वेश्चंस में हम इतना एलाबोरेट नहीं करेंगे। अब यहाँ पे एक बार समझ लो कि हो क्या रहा है, यहाँ पे हो क्या रहा है, आप शॉर्ट में अगर इसको यहाँ पे समझो तो भाई आपको अगर x plus one by x is equal to कुछ भी दिया हो, p दिया हो, तो जो आपका x square plus one by x square क्या होता है पता है, वो हो जाता है पी स्क्वायर माइनस टू, है ना। आपने पहले स्क्वायर किया, बाद में यहाँ पे एक टू बचता है, उसको आप माइनस करते हो, तो ये आपका डायरेक्ट फॉर्मूला है। या तो आप ये डायरेक्ट फॉर्मूला याद कर सकते हो, या तो आप बस ऐसे कॉन्सेप्ट याद कर लो कि भाई हमने यहाँ पे दोनों साइड्स को स्क्वायर किया, यहाँ पे 49 आया, उसको बाय बाय माइनस टू कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पे बस इतनी सिंपल सी चीज हो रही है, ठीक है। Next question, if x square plus one by x square is equal to twelve, then find the value of x to the power four plus one by x to the power four, ठीक है। तो बहुत सिमिलर है लास्ट क्वेश्चन की तरह। लास्ट क्वेश्चन में आपका x plus one by x की वैल्यू दी हुई थी, आपको फाइंड आउट करना था x square plus one by x square की वैल्यू, राइट। यहाँ पे क्या है भाई, यहाँ पे भी आपका जो पावर है, पावर यहाँ पे भी आपका टू है, यहाँ पे आपका पावर आ जाता है फोर, है ना, पावर फोर। तो टू पावर से फोर पावर हम कैसे जाएंगे, again squaring the both the sides, right. आपको दिया हुआ है x square plus one by x square is equal to twelve, ये चीज़ यहाँ पे आपको दी हुई है, राइट। अब इसको स्क्वायर करोगे जब, तो x square plus one by x square का whole square is equal to twelve square, ठीक है। अब हमको यहाँ पे पता है कि क्या होने वाला है। देखो या तो आप इसको एक्सपेंड एक्सपैंड कर लो, लेकिन यहाँ पे देखो एक्स स्क्वायर और इसका रेसिप्रोकल है यहाँ पे, तो यहाँ पे सिर्फ बचेगा टू, है ना। एक्स स्क्वायर आपका आ जाएगा x to the power four, b square आपका आ जाएगा One by x to the power four plus two a b एक आता है, ए बी, ए, ए बी हो जाएगा वन, क्योंकि एक्स स्क्वायर और x, one by x square cancel हो जाएगा, बचेगा कितना, टू, आपका बचेगा सिर्फ टू, यहाँ पे फोर नहीं है, यहाँ पे टू है, ठीक है, क्योंकि हमने यहाँ पे सिर्फ इसको स्क्वायर किया है। सो यहाँ पे बचेगा आपका सिर्फ टू, तो plus two is equal to one forty four, twelve square होता है वन फोर्टी फोर, राइट। सो यहाँ पे, यहाँ से आपका आंसर आ गया x to the power four plus one by x to the power four is one forty four minus two, right. One forty four minus two कितना होता है, वन फोर्टी टू। यहाँ पे भी आपका फॉर्मूला क्या लगा है, यहाँ पे वही आपका सेम फॉर्मूला लगा है कि भाई आपको एक पावर से जब उसका स्क्वायर पावर में जाना है तो सिंपली उसको स्क्वायर करके माइनस टू कर दो, उसकी जो भी वैल्यू है यहाँ पे जैसे वैल्यू ट्वेल्व है, ट्वेल्व को आप सबसे पहले स्क्वायर करोगे माइनस टू कर दोगे, वही हमने चीज़ यहाँ पे किया है, ठीक है। तो ये हो गया आपका बेसिक, सबसे जो बेसिक क्वेश्चन होता है कि भाई एक पावर से लेके दूसरे पावर तक आप जंप कैसे कर सकते हो, पावर वन से पावर टू पे कैसे जंप करोगे, पावर टू से पावर फोर पे कैसे जंप करोगे। बट जब आपके पास आपको पावर वन दिया हो और उससे आपको जंप करना हो पावर फोर में डायरेक्टली विदाउट दिस टू, है ना, पावर वन से पावर फोर में जब जंप करना हो डायरेक्टली तब क्या करोगे वो देखते हैं हम। तो यहाँ पे देखो x plus one by x is equal to ten, the value of x to the power four plus one by x to the power four. यहाँ पे देखो दिस इज एन एग्जाम्पल जहाँ पे आपका जो पावर है, यहाँ पे पावर वन है और यहाँ पे आपका जो पावर हो रहा है वो फोर हो जा रहा है, ठीक है। तो आपको वन से फोर में जंप करना है, तो या तो डायरेक्टली इसके भी फॉर्मूले होते हैं, बट फॉर्मूले याद करना हर किसी के बस की बात होती नहीं है और याद करने भी नहीं चाहिए अगर आपको पता है कि भाई हम कैसे रीच कर पाए, राइट। आप अगर सॉल्व कर सकते हो तो बिना फॉर्मूला याद किए तो इससे अच्छी चीज़ क्या हो सकती है ना, आपको फॉर्मूला याद करने की मेहनत करनी ही नहीं पड़ेगी। क्या पता आप एग्जाम के बीच में फॉर्मूला भूल जाओ तो आप फिर अटक जाओगे। तो यहाँ पे भाई हमको क्या पता है, हमको दिया हुआ है x plus one by x is equal to ten दिया हुआ है, तो क्या इससे हम x square plus one by x square calculate कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। हम क्या करते हैं, x square plus one by x square calculate करने में टेन स्क्वायर माइनस टू कर देते हैं, राइट। तो that will be ten square minus two, तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, ten square is hundred, hundred minus two that is ninety eight, ठीक है। तो x square plus one by x square की वैल्यू आ गई आपके पास नाइनटी एट, राइट। अब नाइनटी एट इसकी वैल्यू है। सो अब आप अगर आपको अब फिर अब कैलकुलेट कर लो, अब देखो पावर वन से यहाँ पे आपका जो पावर है वो है वन, यहाँ पे जो आपका पावर है वो है टू, तो आपने वन से टू पे जंप किया, अब टू से आपको फोर पे जंप करना आता है, राइट। पावर फोर में क्या करोगे, इसको स्क्वायर कर दोगे तो x to the power four plus one by x to the power four, ये क्या हो जाएगा, ये नाइन्टी एट का square, ninety eight square minus two हो जाएगा, ठीक है। जैसे आपने वन, वन, पावर वन से लेके टू पे जंप किया था, सेम फॉर्मूला आप लगाओगे पावर टू से फोर पे जंप करने के लिए, तो नाइन्टी एट माइन-, नाइन्टी एट का स्क्वायर माइनस टू हो जाएगा यहाँ पे, है ना। इसकी वैल्यू जो आपकी आ जाएगी नाइन्टी एट स्क्वायर होता है nine thousand six hundred and four minus two, so nine thousand six hundred and two.
है ना। तो देखो अभी तक हमने क्या सीखा है, हमने सीखा है भाई पावर वन से जब पावर टू पे जाते हो तो आपको क्या करना होता है, आपको जब, अ, x plus one by x की वैल्यू कुछ दी हुई हो, पी दी हुई हो, आप यहाँ से x square plus one by x square तक कैसे जाते हो, आप पी स्क्वायर माइनस टू कर देते हो, है ना। और हमने देखा हुआ है भाई टू टू फोर कैसे जाते हो, सेम चीज़ जब आपको x square plus one by x square equal to p दिया हो, आप क्या करते हो, x, x to the power four plus one by x to the power four जाने के लिए आप इसको कर देते हो again p square minus two. यहाँ पे सेम चीज़ करते हो, कुछ अलग नहीं करते, पावर वन से टू, टू से फोर में। क्यों भाई वन जो, आ, यहाँ पे आप सिंपली स्क्वायर करके आपका जो डबल हो रहा है वो कर रहे हो, है ना, आप सिंपली डबल कर रहे हो चीज़ें। बट जब आप वन टू फोर करते हो तो या तो आप कोई डायरेक्ट फॉर्मूला याद कर लो, बहुत सारे फॉर्मूले अवेलेबल हैं, बट आप, मैं सजेस्ट करूंगा कि आप ये वन टू टू करो, टू टू फोर करो। वन टू फोर जाने के लिए आप पहले क्या करो, वन से भाई टू तक जाओ, उसके बाद आप फोर तक जाओ, है ना। आप इसको कैसे याद कर सकते हो भाई, आप दो, दो शहरों के बीच में आपको जाना है, है ना। फॉर एग्जाम्पल आपको एक शहर है ए, उस शहर से आपको एक शहर बी तक जाना है, तो आप या तो डायरेक्ट रास्ता उसका याद कर लो, है ना, वरना क्या कर सकते हो, आप किसी नए शहर सी पे जाओ और वहाँ से आप बी पे जा सकते हो, जहाँ पे आपको रास्ते की दिक्कत नहीं, जहाँ से, जहाँ तक का आपका रा-, रास्ता पता है, आपको ए से सी का रास्ता पता है, सी से बी तक का रास्ता पता है, तो क्यों कोई नया रास्ता क्यों लेना, जो आपको रास्ता पता है वो, वो उस रास्ते से आप जाओ, आप बहुत सेफली पहुंच जाओगे, राइट, बिना किसी प्रॉब्लम के। सो ये, ये होते हैं आपके बहुत जो बेसिक क्वेश्चंस होते हैं वो, है ना। ऐसा एक क्वेश्चन यहाँ पे और है, लाइक, अ, आपको एक्स टू the power four दिया हो और यहाँ पे आप x to the power eight plus one, one by x to the power eight को फाइंड, फाइंड आउट करना है, राइट। तो यहाँ पे आप एक वीडियो एक बार पॉज करो और ट्राई करो कि आपके आन-, आ, आपका आंसर है वो हो पा रहा है या नहीं और क्या आंसर आ रहा है, ठीक है। हाँ, तो इसको हम सॉल्व करते हैं। अब x to the power four plus one by x to the power four भाई थर्टीन दिया हुआ है। देखो वन से टू पता है हमको, टू से फोर पता है, तो सेम रूल अप्लाई होगा फोर से एट तक, है ना, क्योंकि क्या हो रहा है यहाँ पे डबल, है ना, हर नंबर डबल हो रहा है यहाँ पे। तो वन से टू, टू से फोर, फोर से एट, इवन एट से सिक्सटीन, सब कुछ में सेम आपका रूल अप्लाई होगा, है ना। तो x to the power eight plus one by x to the power eight क्या हो जाएगा, थर्टीन स्क्वायर माइनस टू हो जाएगा, right. What is thirteen square, one sixty nine, one sixty nine minus two is one sixty seven. So आपका जो आंसर आ गया वो आ गया वन सिक्सटी सेवन, ठीक है। बहुत बहुत ही ज़्यादा सिंपल कॉन्सेप्ट है ये स्टूडेंट्स, बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है। और इसमें भी इसके लिए आपको कोई नया फॉर्मूला याद करने की जरूरत नहीं है, इसके लिए आपको बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है कि भाई हमको यहाँ पे पावर फोर दिया, पावर एट तो बहुत बड़ा हो जाता है, हम कैसे फाइंड आउट करेंगे। सो सिंपल, बस आपको ये डबल वाला फॉर्मूला याद करना है कि भाई किसी भी आपको कोई भी वैल्यू दी हो, उसका जो पावर है उसका डबल पावर अगर आपसे पूछ रहा हो तो आपको सिंपली स्क्वायर करके माइनस टू कर देना है, ठीक है। जो आपके नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चंस आते हैं यहाँ से वो ऐसे भी आ जाते हैं। देखो अभी तक हमने वन टू फोर एट ये वाले पावर्स देखे हैं, बट कभी-कभी आपका पा-, पावर थ्री भी आ जाता है, कभी-कभी आपका पावर सिक्स भी आ जाता है। तो जो ये वाली सीरीज होती है उनमें आपको क्या करना होता है वो हम यहाँ पे देखते हैं, राइट। तो आपके पास भाई वैल्यू दी हुई है x plus one by x to the power ten की। क्या यहाँ से आप x square plus one by x square की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हो? बिल्कुल फाइंड आउट कर सकते हो, क्योंकि वो हम सीख चुके हैं, है ना। तो x square plus one by x square की वैल्यू क्या आ जाएगी, ten square minus two. Ten square कितना होता है, hundred, right. Hundred minus two is ninety eight. तो यहाँ पे आपकी x square by one by x square plus one by x square की वैल्यू हो गई नाइन्टी एट। अब इसके बाद हम फाइंड आउट करेंगे x cube plus one by x cube. इसके लिए एक बहुत ही सिंपल सा चीज़ आपको याद करना है कि भाई x cube plus one plus one by x, x cube की वैल्यू जो होती है वो आपकी आती है x plus one by x, जो कि आपको पहले से दिया हुआ है, उसको मल्टीप्लाई करोगे एक्स स्क्वायर जो आपने निकाला, x square plus one by x square, और इसमें माइनस कर दोगे ये वाली चीज़, ठीक है। जब ये माइनस कर दोगे तो आपकी जो वो है वो हो जाएगी। एक बार आप जो आर एच एस है ना, आर एच एस को एक्सपैंड कर लो, राइट हैंड साइड को एक्सपैंड करोगे तो क्या आएगा, एक्स टाइम्स एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा, एक्स क्यूब हो जाएगा, और x times one by x square क्या हो जाएगा, प्लस वन बाई एक्स हो जाएगा, है ना। यहाँ पे पावर वन है, यहाँ पे पावर टू है, डिनोमिनेटर वाली पावर ज़्यादा है तो वहाँ पे एक एक्स बच जाएगा, तो वन बाई एक्स बच जाएगा, right. Similarly one by x times x square, यहाँ पे एक्स बच जाएगा, प्लस एक्स बच गया, and one by x times one by x square आपका बच गया वन बाई एक्स क्यूब। अब माइनस कर दो एक्स और माइनस कर दो वन बाई एक्स, ठीक है, माइनस एक्स प्लस एक्स और माइनस एक्स कैंसिल हो गया, प्लस वन बाई एक्स और minus one by x cancel हो गया, बचा क्या आपके में बचा है भाई x cube plus one by x cube, ठीक है, यही चीज़ बची है, तो वही चीज़ आपका एल एच एस था, यही आपका लेफ्ट हैंड साइड था। तो हमको हमेशा याद रखना है कि जब आप पावर थ्री कर रहे हो, पावर थ्री कर रहे हो तो जब आपको पावर थ्री फाइंड आउट करना है तो simply power one times power two कर दो, ठीक है। पावर थ्री जब आपको फाइंड आउट करना हो तो यहाँ पे पावर थ्री जब आपको करना हो तो power one times power two कर दोगे तो आपका पावर थ्री आ जाएगा, लेकिन आपको माइनस करना होगा power one. Two minus one कितना होता है, टू माइनस वन जितना होता है उतना पावर आपको माइनस करना होगा यहाँ पे, ठीक है। तो बहुत सिंपल सी चीज़ है, यहाँ पे देखो टेन है ये वैल्यू, यहाँ पे ये वैल्यू है नाइन्टी एट और यहाँ पे ये वैल्यू अगेन टेन है, right. So ten times ninety eight is nine hundred and eighty, nine hundred eighty minus ten करोगे नाइन हंड्रेड एंड सेवेंटी, ये आपकी, ये आपका आंसर आ गया x cube plus one by x cube का, ठीक है। आप यहाँ से देखो एक्स टू द पावर, यहाँ से आप सारे नंबर फाइंड आउट कर सकते हो, इवन फाइव सेवन ये भी फाइंड आउट कर सकते हो, यहाँ पे x to the power five भी फाइंड आउट कर सकते हो, x to the power seven भी फाइंड आउट कर सकते हो using the same same logic, ठीक है। एग्जाम्पल अगर आपको x to the power five find out करना हो, लेट्स से आपको x to the power five plus one by x to the power of five calculate करना हुआ तो आप कैसे करोगे, तो भाई उसके लिए हम लिखेंगे x to the power five plus one by x to the power five, same formula यहाँ पे देखो पावर, जब आपको पावर फाइव करना है ना तो फाइव क्या होता है, पावर टू प्लस थ्री होता है ना, टू प्लस थ्री, तो आप करोगे भाई power two into power three, तो एक्स फाइव की बात हो रही है तो फाइव आपका क्या होता है आपको पता है, फाइव टू प्लस थ्री होता है। तो यहाँ पे पावर में है तो आप इसको power two times power three कर दोगे। तो पावर टू है आपका x square plus one by x square times power three, power three है आपका x cube plus one by x cube minus क्या करोगे, थ्री माइनस टू, ठीक है। देखो थ्री माइनस टू कितना होता है वन, तो power one minus again your x plus one by x, यही चीज़ आप माइनस कर दोगे, ठीक है। I hope आप समझ रहे हो कि यहाँ पे आपको कोई भी पावर आप कैसे फाइंड आउट कर सकते हो इसके बाद। सो, आपका x square plus one by x square की वैल्यू है ninety eight times x, x cube plus one by x cube की वैल्यू है nine hundred seventy, right, minus x plus one by x की वैल्यू है टेन, ठीक है। इसको सॉल्व करोगे आपका आंसर आ जाएगा यहाँ पे काफ़ी ईजीली, ठीक है, और वो आ जाएगा nine thousand, ninety five thousand fifty, ठीक है। सो ये आपका आंसर यहाँ पे आ जाएगा nine five zero five zero. So इस मेथड को आप अब आपको पता चल गया तो आप कोई भी, कोई भी power x to the power seven plus one by x to the power seven या कोई भी power x power ten plus one by x to the power ten, ten सब कुछ फाइंड आउट कर सकते हो। सेवन क्या होता है, सेवन आपको पता है भाई, सेवन आप निकालोगे फोर इंटू थ्री करके। यहाँ पावर्स की बात हो रही है तो यहाँ पे भाई हम पावर्स की बात करें, ठीक है। सो वैसे फोर प्लस थ्री सेवन होता है, जब पावर्स में ऐड हो जाती हैं चीज़ें तो पावर ऑफ सेवन क्या होता है, फोर और थ्री को पावर के मल्टीप्लाई कर दोगे। टेन क्या होगा, टेन आप आ, काफ़ी सारे तरीके हो सकते हैं। देखो टेन के सेवन का, इनफैक्ट सेवन के भी सिर्फ फोर इंटू थ्री नहीं, आप फाइव इंटू टू भी कर लोगे, ठीक है, सिक्स इंटू वन भी कर सकते हो। सो काफ़ी सारे वेव्स हर, हर रास्ते से आपके सेम आंसर आएगा। आप ये अपना होमवर्क के लिए ट्राई कर सकते हो कि जैसे हमने यहाँ पे देखो, जैसे फॉर एग्जांपल पावर फाइव कैसे निकाला, टू प्लस थ्री करके निकाला ना, आप भाई फोर प्लस वन कर लो, ठीक है। फोर का तरीका आपको पता है, आपको वन दिया हुआ है, वन से फोर तक जाना आपको आता है और वन आपको दिया ही हुआ है, उससे आपको फिर फोर माइनस वन क्या होता है, फोर माइनस वन होता है थ्री, तो माइनस क्यूब करना होगा आपको, ठीक है, क्यूब करना होगा आपको, उससे आपका जो आंसर है वो आ जाएगा। ऑलराइट क्वेश्चन, तो जो अभी तक हमने सीखा है बस उसको सिंपली हम समराइज करते हैं इस क्वेश्चन में। X plus one by x दिया हुआ है सेवन, आपको फाइंड आउट करना है x to the power six plus one by x to the power six, ठीक है। तो अगेन मैं चाहूँगा कि आप अपना वीडियो को पॉज करो, आप अपने नोटबुक में ट्राई करो कि आपके आंसर हो पा रहा है नहीं, बिल्कुल हो जाना चाहिए स्टूडेंट्स, because अभी तक हमने काफ़ी सिंपल सी चीज़ें सीखी हैं और वही चीज़ आपको अप्लाई करनी है, ठीक है। तो आप एक बार ट्राई करो, फिर दोबारा वापस प्ले करो और देखो क्या हमारा जो आंसर है वो सही आ रहा है या नहीं, राइट। सो देखो यहाँ से आप सबसे पहले फाइंड आउट करोगे x square, right, x square plus one by x square, वो कैसे फाइंड आउट करोगे, सेवन स्क्वायर माइनस टू, तो forty nine minus two is forty seven, ठीक है। अब यहाँ से आप फाइंड आउट करोगे भाई सिक्स है ना, तो एक बार क्यूब फाइंड आउट कर लेते हैं, ठीक है। X cube, x cube plus one by x cube कैसे फाइंड आउट करोगे, seven times forty seven, seven times forty seven minus seven कर दोगे, ठीक है। So seven times forty seven minus seven, इसके, इसकी वैल्यू आ जाएगी three twenty nine minus seven, so three twenty two, ठीक है, थ्री ट्वेंटी टू यहाँ पे वैल्यू आ गई। अब देखो x to the power six कैसे फाइंड आउट करोगे, थ्री का स्क्वायर होता है है ना? थ्री का स्क्वायर थ्री को डबल करोगे तो सिक्स आ जाएगा। तो यहाँ पे हम सेम रूल अप्लाई करेंगे। X to the power six plus one by x to the power six में क्या करेंगे हम? थ्री ट्वेंटी टू का स्क्वायर माइनस टू ठीक है? थ्री ट्वेंटी टू को थ्री ट्वेंटी टू का जब हम स्क्वायर फाइंड आउट करेंगे और इसको माइनस टू कर देंगे, जैसे हमने सीखा हुआ है कि वन वन से टू तक कैसे जाओगे? डबल वाला रूल अप्लाई करना है। टू से फोर तक कैसे जाओगे? डबल वाला रूल अप्लाई करना है। तो सिमिलरली थ्री से सिक्स तक भी जाने के लिए आपको डबल वाला रूल अप्लाई करना है। So simply three twenty two times three twenty two minus two ठीक है? So that comes out to be one zero three six eight two ठीक है? इसका, इसकी वैल्यू होती है one zero three six eight four minus two करोगे one zero three six eight two ठीक है? तो ये आपका आंसर हो गया। देखो सिक्स का देने का तरीका क्या हो गया? आपने थ्री थ्री को डायरेक्टली स्क्वायर कर दिया, है ना? थ्री टाइम्स थ्री का जो डबल वाला रूल था थ्री का स्क्वायर करके माइनस टू कर दिया। या आप क्या कर सकते हो? सिक्स क्या होता है? सिक्स आपका होता है थ्री प्लस थ्री ठीक है? थ्री प्लस थ्री तो यहाँ पे जो आपकी वैल्यू आई थी उसको करके वहाँ से भी आपकी जो वैल्यू आ जाएगी वहाँ पे भी आंसर आ, आ, आ जाएगा राइट तो काफ़ी सारे तरीके हमको यहाँ पे पता चल गया कोई भी पावर हो आपका जो पावर वन से लेके टू तक जाना हो पावर थ्री तक जाना हो पावर फोर तक जाना हो या किसी भी पावर तक जाना हो अब आपको पता है कि आपको कोई भी चीज़ ऐसे दी हुई है लेकिन यहाँ पे देखो इसको बस आपको याद रखना है कि जो एक वैल्यू है और जो दूसरी वैल्यू उसमें रिलेशन क्या है रेसिप्रोकल का रिलेशन है ठीक है? रेसिप्रोकल जब रिलेशन आपका आ जाता है तब आपकी आइडेंटिटीज ऐसे यूज हो जाती है यहाँ पे। ऑल राइट तो इस सेशन में इतना ही। तो इस सेशन में हमने कुछ मतलब एक बहुत ही जो फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन आप इसको एफएक्यू कहते हो, वो देखा, क्योंकि काफ़ी बार आपका रेसिप्रोकल वाले क्वेश्चन आ जाते हैं। एक्स और वन बाई एक्स के बीच के relations x plus one by x x square plus one by x square या ऐसे रेसिप्रोकल वाले रिलेशंस आ जाते हैं इसके क्वेश्चंस काफ़ी फ्रीक्वेंटली और यहाँ पे यूज़ हो रही है आपकी बेसिक आइडेंटिटी यूज़ हो रही है बट डायरेक्टली आप आइडेंटिटी नहीं, नहीं यूज़ कर रहे हो। फर्स्ट क्वेश्चन में मैंने दिखाया था कि आइडेंटिटी कैसे यूज़ हो रही है वहाँ पे, उसके बाद वाले क्वेश्चन में हमने जो हमारा कॉन्सेप्ट सीखा हुआ है, जो हमने ट्रिक सीखी हुई है, उसे सॉल्व किया है। बट जो बेसिक क्वेश्चन है ये ये आइडेंटिटी का क्वेश्चन ही कहलाएगा, ठीक है। तो ये वाले जो क्वेश्चंस होते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, काफ़ी बार इनके इनको घुमा फिरा के क्वेश्चंस आ जाते हैं, बट आई होप अब आप टैकल कर पाओगे ऐसे क्वेश्चंस को, ठीक है। आइडेंटिटीज में सिर्फ ऐसे क्वेश्चंस नहीं आते हैं students, this is not the entire identity का सिलेबस, बट जो मैं बता रहा हूँ दैट इज मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन होता है, one of the most important questions, वो ऐसे आते हैं, ठीक है। इसके अलावा भी आइडेंटिटी से कई सारे क्वेश्चंस आते हैं जो हम आगे के सेशंस में देखेंगे, but for this session the only thing that we learn कि जब रेसिप्रोकल रिलेशन होता है उसके क्वेश्चंस आप कैसे टैकल करोगे, ठीक है, ताकि इसके बाद जब भी आपके पास ऐसा कोई क्वेश्चन आ रहा हो उसको देख के आप घबराओ ना, आप बिल्कुल ईजिली उसको सॉल्व कर पाओ, उसमें आप अपने मार्क्स स्कोर कर पाओ, ठीक है। So thank you.